हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम rohtash nimi है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों हमारा मिशन है कि हम आपके अंदर जो डीआई का डर बना हुआ है उसको ख़त्म कर सकें, और इसी कड़ी में आज हम आपके सामने एक ऐसा क्वेश्चन लेके आए हैं जिससे ज़्यादातर स्टूडेंट डरते हैं। ऐसा क्वेश्चन देखते ही सभी के होश उड़ जाते हैं और समझ में नहीं आता कि ये जो डेटा ये किस तरह से हमें मैनेज करना है, किस तरह से हमारा आंसर आएगा। इस तरह का डेटा देखते ही हमारे होश उड़ जाते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बिल्कुल आसानी से ये बताएंगे कि इस तरह के डेटा को हमें किस तरह से सोल्व करना है और आपको बिल्कुल भी डरने की ज़रूरत नहीं है। आज की ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आपका जो डर बना हुआ है इस तरह के क्वेश्चन को देख के वो बिल्कुल से ख़त्म हो जाएगा। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना। दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारे क्वेश्चन पे। ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा ये आया था जून 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था ये क्वेश्चन। दोस्तों क्वेश्चन करने से पहले हमें बेसिक चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए, और जैसे हमने एवरेज परसेंटेज वगैरह ये सारी बेसिक चीज़ें डीआई के बारे में ये हमने करवाई थी हमारी पहली वीडियो में, उसमें आप देख सकते हैं। वो वीडियो देखेंगे तभी आप डीआई के क्वेश्चन अच्छे से कर पाएंगे। और इस क्वेश्चन में हमें क्या चीज़ ध्यान में रखनी है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, एक तो सबसे पहली चीज़ जो है कि वो हमें राउंड ऑफ करना होगा। राउंड ऑफ का मतलब ये होता है कि मान के चलो कि हम जोड़ घटा गुना भाग करते हैं और किसी से हम मान के चलते हैं कि पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस रुपये मांगते हैं, ठीक है, तो हम उसे कहते हैं कि चल छोड़ यार तू पंद्रह हज़ार छः सौ रुपये दे देना। तो इस तरीके से ऊपर के थोड़े बहुत रुपए छोड़ देना या ऐड दे ऐड कर देना। जैसे कि हम मान के चलते हैं किसी व्यक्ति से उनतीस हज़ार नौ सौ छत्तीस रुपये मांगते तो हम क्या कहेंगे कि उससे तीस हज़ार रुपये के करीब मांगते हैं, तो तीस हज़ार में उसको काउंट करेंगे। तो ये होता है राउंड ऑफ करना। और एक और चीज़ दोस्तों इसके अंदर जो ध्यान देने वाली है वो ये है कि देखिए एक एग्जाम्पल लेके चलते हैं यहाँ पे। देखिए चार मीटर रस्सी को आठ भागों में बांटना है और दूसरा है छः मीटर रस्सी को बीस भागों में बांटना, तो कौन सा हिस्सा बड़ा होगा। ये देखिए एक हम ले लेते चार मीटर ये रस्सी है हमारी, ठीक है, इसको हमें कितने भागों में बांटना है, आठ भागों में बांटना है। और दूसरा है हमारे पास छः मीटर रस्सी है, ये यहाँ यहाँ तक ले लेते हैं, थोड़ी बड़ी ले लेते हैं, ये छः मीटर रस्सी है हमारी, इसको हमें बीस भागों में बांटना है। तो आप बताइए कौन सी रस्सी बड़ी होगी, ये चार मीटर वाली रस्सी बड़ी होगी या फिर छः जो छः मीटर के जो हिस्से करेंगे वो बड़ा होगा, यानी कि कौन सा हिस्सा हमारा बड़ा होगा। यहाँ से हम बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि जो चार मीटर का जो हिस्सा है वो बड़ा होगा, कि क्योंकि चार को हम आठ भागों में डिवाइड कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे छः है, छः को हम बीस भागों में डिवाइड कर रहे हैं, तो इसके छः के जो टुकड़े वो बहुत छोटे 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 टुकड़े हो जाएंगे, लेकिन चार मीटर वाले रस्सी के जो टुकड़े वो थोड़े बड़े होंगे। तो यहाँ पे क्या बड़ा होगा हमारे पास, चार मीटर वाली रस्सी के जो हिस्से वो बड़े हो जाएंगे। तो यहाँ से एक छोटी सी बेसिक चीज़ हमें समझना ज़रूरी है कि वो नीचे कितने से डिवाइड हो रहा है और ऊपर कितनी संख्या, ये थोड़ा सा हमें लॉजिक देखना पड़ता है, तभी हम पता कर सकते हैं कि कौन सी संख्या बड़ी है और कौन सी संख्या छोटी है। ये जो एग्जाम्पल मैं आपको दे रहा हूँ, ये एग्जाम्पल हमारा आगे बहुत ज़्यादा यूज होगा, तो इसलिए इस बात को ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए अब हम अपने क्वेश्चंस पे आते हैं और देखते हैं कि किस तरह से हमें क्वेश्चन करने हैं। अब देखिए दोस्तों, ये हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18। इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है, सन उन्नीस सौ सतानवे से अठानवे। अब देखिए सतानवे अठानवे कहाँ पे है हमारे पास, सतानवे अठानवे ये है, और दो हज़ार पाँच छः पाँच छः हमारे पास ये है कि अवधि में सिंचाई किस स्रोत के अंतर्गत सर्वाधिक कमी दर्ज हुई है। हमें क्या पता करना है दोस्तों, सर्वाधिक कमी पता करना है हमें, कमी किसके अंदर हुई है, कमी प्रतिशत बताना है। और यहाँ पे थोड़ा ध्यान में ये चीज़ देने वाली है दोस्तों, मैं कहता हूँ कि स्टेटमेंट आप अच्छे से पढ़िए, वहीं से आपका क्वेश्चन निकल के आएगा। ये देखिए, इसने कहा है कि सर्वाधिक, सर्वाधिक का मतलब होता है यानी कि अधिकतर, ज़्यादा से ज़्यादा कमी प्रतिशत किस में दर्ज हुई है, ये हमें पता करना है। सबसे पहले हमें क्या पता करना है कि कमी, कमी किस क्षेत्र में हुई है वो हमें देखना है। अब देखिए यहाँ पे हमें ऑप्शन से ही लेके चलते हैं। यहाँ पे इन्होंने दिया सरकारी नहर, सरकारी नहर हमारा ये हो गया, फिर है निजी नहर, निजी नहर ये हो गया, फिर है तालाब, तालाब हमारा ये हो गया, फिर है अन्य, अन्य स्रोत है ये है। अब इनमें क्या देखना है, कमी प्रतिशत देखना है और सर्वाधिक देखना है, ज़्यादा कमी किस क्षेत्र में हुई है ये हमें देखना है। और उन्नीस सौ सतानवे से 2005 के बीच में यहाँ पे हमें देखना है। अब देखिए यहाँ पे मैं बेसिक चीज़ें लेके चलता हूँ। सबसे पहले हम देखते हैं कि किस में कमी हुई है या ज़्यादा हुई है। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक कमी हुई है दोस्तों, ये सत्रह सौ से पंद्रह, सत्रह हज़ार से पंद्रह हज़ार यहाँ पे दिया, दिया हुआ है, ये कमी हुई है। फिर निजी में यहाँ भी देखिए, यहाँ भी कमी हुई है। फिर उसके बाद में तालाब है, तालाब पच्चीस सौ तिरानवे से दो हज़ार चौंतीस यहाँ भी कमी हुई है। लेकिन अन्य स्रोतों के अंदर देखिए दोस्तों, यहाँ पे इकतीस सौ से तिहत्तर सौ हो गया, यहाँ पे क्या है, बढ़ा है। तो इस जो ऑप्शन नंबर डी है इसको तो हम बिल्कुल कट कर दें क्योंकि इसमें बढ़ोतरी हुई है और हमें क्या निकालना है दोस्तों, कमी प्रतिशत निकालना है। अब बात आती है दोस्तों कि यहाँ पे जो ये आंकड़े हैं, सत्रह हज़ार एक सौ सत्रह दिया हुआ है, फिर पंद्रह हज़ार दो सौ अड़सठ दिया हुआ है, तो इस तरह की जोड़ घटा गुना भाग करने में काफ़ी दिक्कत आएगी और इनकी परसेंटेज निकालेंगे तो बहुत डिफ़िकल्ट हो सकता है हमारे लिए। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम बिल्कुल आसानी से किस तरह से करेंगे वो हम देखते हैं।
चलिए देखिए, अब मैंने बताया था कि आपको हम राउंड फिगर करेंगे, ठीक है। तो राउंड फिगर से इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे, देखिए सबसे पहले हम सरकारी नहर की बात करते हैं। सरकारी नहर ये है और उन्नीस सौ सतानवे अठानवे ये है, दो हज़ार पाँच छः ये है। इसके अंदर सत्रह हज़ार एक सौ सत्रह है, इसको हम दोस्तों सत्रह हज़ार लिख लेंगे। सत्रह हज़ार एक सौ सत्रह को हमने क्या लिख लिया, सत्रह हज़ार लिख लिया। और फिर हमारा जो दो हज़ार पाँच छः की बात है, इसके अंदर क्या है, पंद्रह हज़ार दो सौ अड़सठ है, तो इसको हम पंद्रह हज़ार लिख लेंगे, ठीक है। राउंड फिगर इन दोनों को लिख लेंगे। इसी तरीके से जो निजी नहर और ये है निजी नहर है, निजी नहर में दोस्तों हम इतना ही रखेंगे दो सौ ग्यारह और दो सौ सात, क्योंकि इनमें हमें आ, क्या है कि गुना भाग या प्लस करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, तो हमने इसको निजी नहर को इतना ही लिख लिया। राउंड फिगर हम उसी का करते हैं जिसमें हमें थोड़ी प्रॉब्लम हो, ज़्यादा बड़ी संख्या हो, तो उसका करते हैं। अब अब, अब बात आती है दोस्तों तालाब की। अब तालाब में देखिए दोस्तों, यहाँ पे पच्चीस सौ तिरानवे है, पच्चीस सौ तिरानवे को हम छब्बीस सौ लिख सकते हैं, और नीचे है दो हज़ार चौंतीस है, दो हज़ार चौंतीस को हम दो हज़ार लिख सकते हैं दोस्तों। तो इस तरह से हमें ये करना है, राउंड फिगर इस तरह से हम कर सकते हैं। अब आगे बात आती है दोस्तों, आगे ये क्वेश्चन कैसे करेंगे। देखिए सबसे पहले मैंने बताया राउंड फिगर, राउंड फिगर इस तरह से लिखेंगे, ये आपको बात समझ में आ गई। दोनों को हमने लिखा राउंड फिगर, यानी कि दो उन्नीस सौ सतानवे और दो हज़ार पाँच दोनों को हमने राउंड फिगर कर लिया। अब बात आती है दोस्तों परसेंटेज निकालने की बात आती है। परसेंटेज के अंदर हम क्या करते हैं दोस्तों कि अब देखिए दोस्तों बात आती है परसेंटेज कैसे निकालेंगे। परसेंटेज निकालने के बारे में मैंने आपको दो वीडियो में अच्छे से बताया, वहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि परसेंटेज कैसे निकालेंगे। पहले सबसे पहले दोस्तों हम सत्रह हज़ार में से पंद्रह हज़ार माइनस करेंगे और फिर बटे में सत्रह हज़ार करेंगे और गुना में सौ करेंगे। ये हमारा पूरा प्रोसेस है। देखिए अब इसको हम बिल्कुल आसानी से एक एक स्टेप समझने की कोशिश करते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और दोस्तों ये वीडियो आप ध्यान से देखना, मैं पूरे गारंटी के साथ कहता हूँ ये आपको समझ में आ जाएगी। देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सत्रह हज़ार में से पंद्रह हज़ार माइनस करेंगे तो ये क्या आएगा दोस्तों, हमारे पास दो हज़ार आ जाएगा। दो हज़ार बटे में हमने सत्रह हज़ार कर दिया। सौ है, सौ हम बाद में करेंगे। सौ को आप एक टाइम के लिए भूल जाइए दोस्तों, सौ को भूल जाओ क्योंकि सौ सभी में लग रहा है, इसका जिक्र हम बाद में करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सत्रह हज़ार में से पंद्रह हज़ार माइनस किया तो हमारे पास आ गया दो हज़ार, दो हज़ार बटे में सत्रह हज़ार कर दिया। अब बात आती है निजी नहर की। अब दो सौ ग्यारह में से दो सौ सात हमने माइनस किया तो कितना आ गया दोस्तों, चार बटे में दो सौ ग्यारह यहाँ पे आ गया हमारे पास। फिर आती है बात तालाब की। तालाब में छब्बीस सौ में से दो हज़ार माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, छः सौ बटे में छब्बीस सौ यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा। दोस्तों यहाँ तक आपको बात समझ में आई? यहाँ तक ये देखिए, सबसे पहले इतना समझना हमारे लिए ज़रूरी है कि सत्रह हज़ार कहाँ से आया, पंद्रह हज़ार कहाँ से आया। सत्रह हज़ार पंद्रह हज़ार हमने राउंड फिगर किया था इसका और इसका यहाँ से आया था, और दो हज़ार हमारा यहाँ से आया। सत्रह हज़ार में से पंद्रह हज़ार हमने माइनस किया, बटे में सत्रह हज़ार इसलिए आया क्योंकि परसेंटेज निकालने का ये फॉर्मूला होता है। अब देखिए यहाँ तक हमें बात समझ में आ गई इस स्टेप तक। अब देखिए दोस्तों यहाँ तक हमें समझ में आ गई बात। अब आगे देखते हैं कि सर्वाधिक कमी प्रतिशत किसके अंदर हुई, वो हमें निकालना है, ठीक है। अब देखिए, अब एक टाइम के लिए एक बार ये सौ तो आप भूल ही जाइए। अब देखते हम, मैंने वही बात अब आ रही है दोस्तों जो रस्सी वाली बात थी ना, देखिए मैं आपको दोबारा बता देता हूँ। रस्सी वाली बात थी यहाँ पे, एक तो चार मीटर को हम आठ भागों में बांट रहे थे और एक छः मीटर को हम बीस भागों में बांट रहे थे। तो हमारी बड़ी कौन सी थी दोस्तों, ये थी। अब यही बात हमें इसके अंदर लगानी है। अब देखिए एक रस्सी तो है हमारे पास दो मीटर, दो मीटर को हम सत्रह भागों में डिवाइड कर रहे हैं। दूसरी है दोस्तों चार मीटर है, चार मीटर को हम दो सौ ग्यारह भागों में डिवाइड कर रहे हैं। और उसके बाद में दोस्तों छः मीटर, छः मीटर को हम कितने भागों में डिवाइड कर रहे हैं दोस्तों, छब्बीस भागों में डिवाइड कर रहे हैं। अब देखिए सबसे जो छोटा पार्ट होगा, सबसे छोटा पार्ट क्या होगा। अब देखिए ये जो है ये इसके बहुत छोटे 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 टुकड़े हो जाएंगे, यानी कि चार को जब हम दो सौ ग्यारह में डिवाइड करेंगे तो बहुत ही छोटे छोटे टुकड़े उसके हो जाएंगे। तो ये जो है ये, ये हमारा कैंसिल हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि इसमें सर्वाधिक पता करना है ना कि हमें छोटा। ये हमारा क्या हो रहा है, सबसे कम पार्ट हो रहा है, हमें ये नहीं देखना, ठीक है। तो हम इसको माइन इसको हटा देते हैं यहाँ पे। अब हमारे पास क्या रह गया दोस्तों, अब हमारे पास दो चीज़ रहेगी, एक तो दो सत्रह रह गया और एक छः छब्बीस रह गया। अब इसमें इन दोनों में देखना है हमें सर्वाधिक वृद्धि किस में हुई है, यानी कि बड़ा कौन सा इनमें, वो हमें देखना है, बड़ा पार्ट कौन सा है। अब देखिए यहाँ पे एक तो हमारे पास दो मीटर रस्सी है, यहाँ पे हमने लिख लिया दो मीटर, दो मीटर के हमारे पास सत्रह टुकड़े हो रहे हैं, और एक है छः मीटर, छः मीटर के हमारे पास छब्बीस टुकड़े हो रहे हैं। छः मीटर को आप ये भी कर सकते हैं दोस्तों, छः बटे में छब्बीस, तो यहाँ पे तीन आ जाएगा और ये आ जाएगा तेरह, यानी कि यहाँ पे हम लिख सकते हैं कि तीन मीटर के यहाँ पे कितने टुकड़े हो रहे हैं, तेरह टुकड़े हो रहे हैं, और यहाँ पे दो मीटर के सत्रह टुकड़े हो रहे हैं। यानी कि यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ पे दो मीटर रस्सी छोटी है और टुकड़े कितने हो रहे हैं, सत्रह टुकड़े हो रहे हैं। यहाँ, यहाँ पे देखिए रस्सी हमारी तीन मीटर है और जो हमें कितने भागों में डिवाइड करना है, तेरह भागों में डिवाइड करना है। यहाँ पे हमें कितने में करना था, सत्रह भागों में डिवाइड करना था। तो हमारी रस्सी बड़ी कौन सी होगी दोस्तों, यानी कि टुकड़े बड़े बड़े टुकड़े किसके बनेंगे, तीन मीटर वाले के बनेंगे, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गई होगी ये बात। और चलिए मैं एक बार फिर से समझा देता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि ये क्वेश्चन करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। ये जो कन्फ्यूज़न है ना, ये दूर होना ज़रूरी है। देखिए दो मीटर, एक तो दो मीटर रस्सी है, इसके हमने सत्रह टुकड़े किए दो मीटर रस्सी के, और एक हमारे पास तीन मीटर रस्सी है, तीन मीटर के हम तेरह ही टुकड़े कर रहे हैं, ठीक है। तो बड़े जो भाग होंगे वो किसके होंगे दोस्तों, तीन मीटर वाली रस्सी के बड़े भाग होंगे। तो यहाँ से हमारा जो आंसर आएगा दोस्तों वो तालाब आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे हमारे पास आंसर आ जाएगा। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, और अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आई है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। ये हमारा, एक मिनट रुकिए दोस्तों, ये हमारा नीचे नंबर दिया हुआ है eight seven zero eight three two one zero one zero, यहाँ पे हमारा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पे हमें मैसेज कर सकते हैं या फिर हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए भी बता सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको बात समझ में आ भी जाए ना तो प्लीज़ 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 आप ये लिखना कि सर हाँ हमें समझ में आ गया, ठीक है, कहना कि सर क्वेश्चन नंबर अठारह समझ में आ गया। तो ये हमें पता होना ज़रूरी है ताकि दोस्तों हमें पता चल सके कि हमारी जो मेहनत है वो कितनी काम कर रही है। और अब चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों उन्नीस नंबर क्वेश्चन। इसमें इन्होंने दिया है सन दो हज़ार दो से तीन, दो हज़ार दो से तीन कहाँ पे दोस्तों ये रहा, तीन से चार, तीन से चार ये रहा, के दौरान किस सिंचाई के स्रोत के अंतर्गत सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई। अब देखिए ये क्वेश्चन भी उसी तरह से है दोस्तों, सेम टू सेम वैसा ही ये क्वेश्चन है। अब इसके अंदर क्या करना है, ये दो ईयर लेनी है हमें, और इसने कहा है कि कौन से सिंचाई के स्रोत से सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि दर्ज की गई। यहाँ पे हमें वृद्धि पता करनी है दोस्तों, और यहाँ पे हमें क्या था, यहाँ पे कमी पता करनी थी, बस इसके अंदर ये फ़र्क है, क्वेश्चन हमारा सेम ही है। तो इसके अंदर भी हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर जैसे सबसे पहले ईयर देखते हैं दो से तीन, और किस किस के अंदर देखने हैं दोस्तों, सरकारी नहर है, सरकारी नहर ये होगी, तालाब हमारा ये हो गया, नलकूप और वो ये हो गए, और अन्य स्रोत हमारे पास ये हो गए। अब इनमें देखते हैं कि किसके अंदर वृद्धि हुई है और किसके अंदर माइनस हुआ है। अब देखिए सरकारी नहर यहाँ पे वृद्धि हुई है, बिल्कुल सही बात है। फिर है हमारे पास तालाब, तालाब के अंदर यहाँ भी वृद्धि हुई है। उसके बाद में नलकूप, नलकूप के अंदर यहाँ भी हमारी वृद्धि हुई है, और फिर अन्य स्रोत यहाँ भी हमारी वृद्धि हुई है, यानी कि हर जगह हमारी वृद्धि हो रही है, तो मतलब चारों के चारों हमें निकालने हैं। तो अब हम बात करते हैं दोस्तों कि ये कैसे निकालेंगे, हमें कैसे निकालना है। ये भी बिल्कुल आसान है दोस्तों, बिल्कुल आसान, जैसे हमने पिछला क्वेश्चन किया था वैसे ही है। और मैं आपको बताऊंगा कि राउंड फिगर का यूज़ करके इसे कैसे निकालना है। अब देखिए अब देखिए दोस्तों, सबसे पहला जो काम करना है वो करना है हमें राउंड फिगर का करना है। अब देखिए राउंड फिगर कैसे करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं हम सरकारी नहर की बात करते हैं। सरकारी नहर ये रही दो हज़ार तीन, देखिए दो हज़ार तीन ये रहा, चौदह हज़ार चार चवालीस है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, चौदह हज़ार चार सौ लिख सकते हैं। और उसके बाद में जैसे 2002 से 3 13,863 है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, 13,800 लिख सकते हैं। ये हमने राउंड फिगर कर लिया। फिर और अब देखिए तालाब के अंदर 2003 और 2004 के अंदर ये कितना है, 1908 है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, 1908 को हम 1900 लिख सकते हैं। उसके बाद में जैसे 2002 से 3 में कितना है दोस्तों, 1802 है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, 1800 लिख सकते हैं। इसी तरीके से दोस्तों हम नलकूप का करेंगे और फिर अन्य स्रोत का करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो सबसे पहला काम था हमारा इनका राउंड फिगर करना, तो राउंड फिगर हमने यहाँ पे कर लिया, ये दोनों के दोनों राउंड फिगर कर लिए। अब बात आती है इनके परसेंटेज निकालने के लिए, इनको हमें माइनस करना है। अब देखिए माइनस इस इसमें से इसको माइनस करेंगे, इसमें से इसको माइनस करेंगे, तो हमारे पास क्या आ जाएगा दोस्तों, सबसे पहला आ जाएगा 600 बटे में 13,800 आ जाएगा, फिर 100 बटे में 1800 आ जाएगा, फिर 1500 बटे में 34,000 आ जाएगा। तो इस तरह से हमें इनको डिवाइड करना है। और परसेंटेज निकालने के लिए जैसे हम 100 लगाते हैं तो 100 हम बाद में लगाएंगे दोस्तों, 100 हमें नहीं देखना, एक टाइम के लिए 100 को आप भूल जाइए, वो मुझे पता है कि परसेंटेज के लिए हम 100 मल्टीप्लाई करते हैं तो उसको हम भूल जाते हैं। हमें केवल ये देखना कि किसके अंदर सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि हुई, हमें ये देखना है बस। अब देखिए अब बात आती है दोस्तों, यहाँ पे हमने माइनस करके बटे में लिख लिए सारी की सारी चीज़ें। अब देखिए 600 के साथ में दो जीरो है तो ये जो दो जीरो है ये दो जीरो इसमें ये कट जाएगी, 100 की ये दो जीरो इसमें ये कट जाएगी, तो हमारे पास क्या आ जाएगा छः बटे में एक सौ अड़तीस, एक बटे में अठारह, पंद्रह बटे में तीन सौ चालीस, फिर छः बटे में सैंतीस यहाँ पे आ जाएगा। अब इसमें देखते हैं दोस्तों कि सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि किस में हुई, यानी कि इसमें भी वही देखना है दोस्तों कि जो पार्ट है, जब हम किसी रस्सी के टुकड़े करेंगे तो वो जो टुकड़े हैं किसके बड़े होंगे वो हमें देखना है, ठीक है। तो इसमें हम देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं जैसे कि यहाँ पे देखिए इसे ही देख लेते हैं दोस्तों, छः और छः हमारे पास कितने किस में है, ये देखिए एक तो सरकारी नहर और एक अन्य स्रोत, तो इन दोनों के अंदर बड़ा कौन सा होगा दोस्तों। एक देखिए ये है छः मीटर रस्सी, सरकारी नहर की छः मीटर रस्सी है और उसको हमें कितने भागों में डिवाइड करना, 138 भागों में डिवाइड करना, यानी कि 138 टुकड़े करने हैं। तो एक तो ये हो गया, और दूसरा है अन्य स्रोत, इसके अंदर है छः मीटर रस्सी और इसको केवल हमें सैंतीस भागों में बांटना है। तो जो ज़्यादा बड़े टुकड़े किसके होंगे दोस्तों, ज़्यादा बड़े टुकड़े हमारे नहर अन्य स्रोत वाले के बड़े टुकड़े होंगे, और क्योंकि जो सरकारी नहर है इसके 138 टुकड़े करेंगे तो बहुत छोटे-छोटे हो जाएंगे। तो हमारा जो आंसर है दोस्तों वो क्या आ जाएगा, अन्य स्रोत आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप चाहे तो ये भी ये भी कंपेयर कर सकते हैं, ये आप कंपेयर करके देख लेना दोस्तों।
मैं आपको बता देता हूँ, चलिए देखिए। अब देखिए दोस्तों, हमने यहाँ पे सरकारी नहर और अन्य स्रोत में तो पता कर लिया कि ये जो है हमारा ये बड़ा हो जाएगा, छः बटे सैंतीस वाला बड़ा हो जाएगा। अब हम और जो है और भी आप कंपेयर करके देख सकते हैं, जैसे अन्य स्रोत और तालाब को हम कंपेयर करके देखते हैं। अब देखिए एक मीटर के हम अठारह टुकड़े कर रहे हैं और छः मीटर के हम सैंतीस टुकड़े कर रहे हैं, ठीक है। तो कौन सा बड़ा होगा? यहाँ भी हमें एब्सोल्युटली पता चल रहा है कि छः मीटर वाला बड़ा होगा, क्योंकि यहाँ पे एक के अठारह टुकड़े हो रहे हैं और यहाँ पे छः के सैंतीस टुकड़े हो रहे हैं। तो यहाँ से भी आप बिल्कुल आसानी से पता कर सकते हैं कि कौन सा बड़ा होगा। आप दोस्तों जब आप सभी का निकाल के देखोगे तो अन्य स्रोत के जो टुकड़े हैं वो बड़े हो जाएंगे। तो इसका मतलब क्या है कि अन्य स्रोत की सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि ज़्यादा हो जाएगी, तो इसका आंसर डी आ जाएगा दोस्तों। यहाँ तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन। और अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों, आगे हमारे पास क्वेश्चन नंबर बीस, किस वर्ष तालाब द्वारा शुद्ध सिंचाई में सर्वाधिक वृद्धि दर प्राप्त की गई? अब हमें ये बताना, देखिए एक एक पॉइंट से लेके चलते, किस वर्ष तालाब द्वारा, तालाब कहाँ पे हमारा ये, सिंचाई में सर्वाधिक वृद्धि दर प्राप्त की गई। अब अब इसके अंदर भी देखिए दोस्तों सेम टू सेम वही कहानी चल रही है जो पीछे से हम पढ़ते हुए आ रहे हैं। देखिए अब उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे में देखना, अट्ठानवे निन्यानवे तालाब हमारा ये है, ये रहा तालाब। इसके अंदर सबसे पहले इन दोनों के अंदर देख ली कितनी वृद्धि हुई है, इसका परसेंटेज निकालना है हम हमें। ये क्या होगा दोस्तों, ये देखिए अट्ठाईस सौ माइनस में छब्बीस सौ हो जाएगा हमारे पास, और बटे में कितना होगा अट्ठाईस सौ गुना में सौ। ये सौ चाहिए आप मत कीजिए, सौ मत कीजिए यहाँ पे, ठीक है। जो राउंड फिगर की मैंने जो बात बताई थी उस तरीके से करके सबसे पहले आप इसका निकाल लीजिए, इसका अठानवे का निकाल लीजिए, फिर दो हज़ार का निकाल लीजिए, फिर इसका, फिर इसका, इस तरह से सभी का निकालेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा। और राउंड फिगर का आप यूज़ करके देखना, बिल्कुल आसानी से आपके पास क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे हमने क्वेश्चन नंबर बीस का सॉल्यूशन भी दिया हुआ है, यहाँ पे आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं कि किस तरह से हमारा ये क्वेश्चन आएगा। और दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि आप इसमें राउंड फिगर का यूज़ करना, क्योंकि राउंड फिगर से हमारा क्वेश्चन बहुत ही जल्द निकल जाएगा। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सिंचाई के किस स्रोत द्वारा सर्वाधिक बार ऋणात्मक वृद्धि दर्ज की गई? अब देखिए इस तरह के क्वेश्चन को हमें सबसे पहली बात यह होती है दोस्तों डीआई के अंदर क्वेश्चन को समझना, उसमें स्टेटमेंट क्या दी हुई है वो हमें पता होना जरूरी है। सिंचाई सिंचाई के किस स्रोत द्वारा सर्वाधिक बार, सर्वाधिक बार कह रहा है ऋणात्मक वृद्धि दर्ज हुई, वो हमें पता करना। अब देखिए जैसे हम मान के चलते, जैसे इन्होंने सरकारी नहर दिया है, सरकारी नहर ये है। अब इसमें ये देखते हैं दोस्तों, देखिए जैसे सत्रह हज़ार एक सौ सत्रह से क्या हुआ सत्रह हज़ार तिरानवे, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे ऋणात्मक यानी कि माइनस हुआ है, इसमें घटी है, कुछ चीज़ें घट घटी है, ठीक है। और जैसे हम यहाँ पे बात करें, देखिए इन दोनों की बात करें, चौदह हज़ार चार सौ चवालीस से चौदह हज़ार छः सौ छियानवे, यहाँ पे क्या हुई है, बढ़ोतरी हुई है। क्या है, हमारे पास माइनस हुआ है, यहाँ पे हमारे पास प्लस हुआ है। तो हमें ये देखना है कि ज़्यादा बार किसके अंदर माइनस हुआ है, किसके अंदर ऋणात्मक वृद्धि हुई है, वो हमें देखना है। चलिए मैं इसका आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये क्वेश्चन होगा। देखिए इन्होंने कहा है कि सरकारी नहर, निजी नहर, सरकारी नहर, निजी नहर, नलकूप हमारा ये हो गया, फिर हो गया अन्य स्रोत। अब इनके अंदर देखते हैं कि किसके अंदर ऋणात्मक वृद्धि हुई है सर्वाधिक बार, सबसे ज़्यादा बार। अब ये देखिए यहाँ पे सरकारी नहर में देख सकते हैं कि आप यहाँ पे अट्ठानवे में, निन्यानवे में, दो हज़ार में, दो हज़ार एक में और दो हज़ार दो में यहाँ पे पाँच बार इसमें माइनस हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं निजी नहर में केवल यहाँ पे दो बार हुआ है, नलकूप में तीन बार हुआ है और जो अन्य स्रोत है इसमें चार बार हुआ है और इसमें पांच बार हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो सरकारी नहर है इसके अंदर ज़्यादा बार ऋणात्मक वृद्धि हुई है। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ ध्यान में देने वाली है कि हमें यहाँ पे परसेंटेज वगैरह नहीं निकालना है, केवल और केवल हमें ये देखना है कि किसके अंदर ज़्यादा बार माइनस हुआ है, बस सिंपल सा क्वेश्चन है ये। इसके अंदर कोई हमें परसेंटेज सौ से गुना या राउंड ऑफ राउंड ऑफ या कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर केवल हमें ये देखना है किसके अंदर ज़्यादा बार माइनस हुआ है। तो इस तरह से हमें क्वेश्चन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। कई दोस्त हो सकता है इसके अंदर परसेंटेज निकालने लग जाए, वो सोचे कि इसमें परसेंटेज निकालने, नहीं, ऐसा नहीं है दोस्तों। अब ये क्वेश्चन देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बाईस, इसमें इन्होंने दिया है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष कुल शुद्ध सिंचाई क्षेत्र में नलकूप तथा अन्य कुओं का हिस्सा सर्वाधिक था। दोस्तों डीआई के अंदर सबसे पहले हमें जो स्टेटमेंट है वो समझना बहुत ज़रूरी है। इसमें देखिए निम्नलिखित में से किस वर्ष, किस वर्ष की बात कर रहा है, हमें पता करना है कि कौन से वर्ष में। वर्ष देखिए कौन कौन से दिए गए, उन्नीस सौ अट्ठानवे, पहले हम मार्क कर लेते हैं, उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे ये हो गया, दो हज़ार एक ये हो गया, दो हज़ार तीन का हमारा ये हो गया और दो हज़ार पाँच का हमारा ये हो गया। अब देखिए इसके अंदर ये हमने वर्ष इंडिकेट कर लिए। तो सिंचाई क्षेत्र में नलकूप तथा अन्य, नलकूप तथा अन्य कौन सा है दोस्तों, ये है का कुओं का हिस्सा सर्वाधिक था, यानी कि कौन से ईयर में सर्वाधिक हिस्सा नलकूप तथा अन्य स्रोत का था वो हमें पता करना है। अब देखिए कुल टोटल हमारा कितना है, टोटल ये दिया हुआ है। अब देखिए टोटल के अंदर नलकूप का उन्नीस सौ निन्यानवे के अंदर कितना हिस्सा था, इन दोनों का हमें निकालना है।
उसके बाद में 2000 से और फिर ये निकालना है, फिर 2003 से फिर इसका ये निकालना है, और फिर 2004-5 का ये हमें निकालना है। इस तरीके से इन सभी का निकालना है और तरीका वही सेम रहेगा दोस्तों हमारा। यानी कि दोस्तों इसको हम राउंड फिगर लिखेंगे। उन्नीस सौ अट्ठानवे निन्यानवे को राउंड फिगर कैसे लिखेंगे दोस्तों, सत्तावन हज़ार चार सौ ग्यारह है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, सत्तावन हज़ार हम लिख सकते हैं। सत्तावन हज़ार माइनस में हम कितना करेंगे, यहाँ पे ये देखिए तैंतीस हज़ार नौ सौ अट्ठासी है तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, चौंतीस हज़ार हम लिख सकते हैं राउंड फिगर। बटे में क्या होगा, सत्तावन हज़ार यहाँ पे हो जाएगा। तो इस तरीके से राउंड फिगर करके हम उसी तरीके से सवाल करेंगे जैसे हम पीछे हमने सभी सवाल किए हैं। तो मैं इसका सॉल्यूशन आपको दिखा देता हूँ आप ताकि अच्छे से कर सके। यहाँ पे हमने पूरा ये सॉल्यूशन भी दी, भी दिया हुआ है, यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से देख सकते हैं। इन्होंने क्या है कि इन्होंने राउंड फिगर नहीं लिया, इन्होंने एग्जैक्ट वैल्यू ली है। आप यहाँ पे इसमें भी राउंड फिगर का यूज़ करके क्वेश्चन निकाल के देखना। अगर आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है, कोई दिक्कत आती है तो आप हमें बता सकते हैं। हमने व्हाट्सअप नंबर भी दिया है या फिर आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए भी बता सकते हैं। और मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप ये क्वेश्चन निकाल लेंगे, और अगर नहीं निकाल पाते तो आप, आप हमें ज़रूर बताना, हम ये क्वेश्चन दोबारा करवा देंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना।
N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store. हम आपके सामने एक और नए तरह का क्वेश्चन लेके आए हैं डीआई के अंदर। दोस्तों डीआई काफ़ी तरह की हो सकती है और यूजीसी नेट के अंदर वैसे तो सिंपल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा के दे देते वो और हम समझ नहीं पाते और हमारा जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाता है। डीआई के अंदर हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है दोस्तों। आप सभी के सभी पांचों के पांचों क्वेश्चन बिल्कुल राइट कर सकते हैं। दोस्तों ये आप देख सकते हैं 25 जून 2019 का क्वेश्चन पेपर है। इसमें जो पांच क्वेश्चन आए वो हम आपके सामने करवाने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप देखना कि आप बिल्कुल आसानी से किस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं और पांचों के पांचों क्वेश्चन बिल्कुल राइट आप किस तरह से निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको 2012 से लेके दिसंबर 2019 तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है इसके अंदर हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। इसने यहाँ पे एक टेबल दी हुई है। यहाँ पे क्या है कि छात्र और छात्राएं यहाँ पे दी हुई है, यानी कि जो बॉयज़ और गर्ल्स हैं उनकी संख्या यहाँ पे दी हुई है, ये देख सकते हैं। और ये इन्होंने सब्जेक्ट दिए हुए हैं और ये इनकी कुल संख्या है किसी क्लास के अंदर। अब देखिए इसने क्या कहा है क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन हम देखते हैं कि अंग्रेजी तथा इन हिंदी विभागों में कुल मिलाकर छात्राओं की कुल संख्या क्या है। और सबसे पहले हमें ये देखना कि यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, छात्राओं का प्रतिशत दिया हुआ है, ये इनकी संख्या नहीं है, ये प्रतिशत है। और हमें क्या निकालना है, छात्राओं की कुल संख्या निकालनी है, किस किस के अंदर, अंग्रेजी तथा हिंदी के अंदर निकालनी है। देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हम अंग्रेजी और हिंदी देख लेते हैं। अंग्रेजी ये है और हिंदी ये है, और छात्राओं की पूछा है तो छात्राओं की एक तो ये होगी और एक ये होगी। ये है हमारे पास परसेंटेज है, और टोटल संख्या कितनी दी है दोस्तों, तीन सौ और ढाई सौ यहाँ पे दी हुई है। यहाँ से हमें क्या करना है दोस्तों, हमें यहाँ पे रियल वैल्यू निकालनी है। ये पचपन परसेंट है, पचपन परसेंट के पचपन परसेंट है दोस्तों। अब हमें ये देखना कि कुल वैल्यू तीन सौ है, तीन सौ का पचपन परसेंट कितना होगा, फिर ये साठ है, साठ परसेंट ढाई सौ का साठ परसेंट कितना होगा, वो दोनों निकाल के हमें प्लस करना और फिर बताना है कि इसकी कुल संख्या कितनी होगी। चलिए ये क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से होगा। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी की बात करते हैं। अंग्रेजी हमारा ये रहा, इसके अंदर छात्रों का प्रतिशत कितना है, छात्राओं का प्रतिशत कितना है दोस्तों, पचपन परसेंट यहाँ पे दिया हुआ, ये हमने पचपन लिख लिया। मल्टीप्लाई बाय जो हमारे पास कुल संख्या होती है वो हमने लिख लिया, और परसेंटेज हटाने के लिए हम क्या करते हैं, बटे में सौ करते हैं। अब देखिए दो जीरो से ये दो जीरो हमारी ये दो जीरो कट गई। अब हमारे पास क्या रह गया, पचपन गुना में तीन यहाँ पे रह गया। पचपन की जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा एक सौ पैंसठ यहाँ पे आ जाएगा। यानी कि अंग्रेजी के अंदर छात्राओं की संख्या कितनी है, एक सौ पैंसठ है। उसके बाद हम देखते हैं हिंदी में। हिंदी हमारे पास ये है, हिंदी में छात्राओं का प्रतिशत कितना है, साठ परसेंट यहाँ पे दिया हुआ है, और कुल संख्या कितनी है, ढाई सौ यहाँ पे दी हुई है। इसमें भी हम क्या करेंगे, साठ गुना में ढाई सौ बटे में सौ यहाँ पे किया, और एक जीरो से हमारी ये जीरो कट गई और एक जीरो से हमारी साठ वाली ये जीरो कट गई। अब छः को जब हम पच्चीस से गुना करेंगे तो पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ यहाँ पे आ जाएगा, पच्चीस छिक्के एक सौ पचास यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए इन दोनों को हम प्लस करते हैं, एक सौ पचास को और एक सौ पैंसठ को जब हम प्लस करते हैं तो हमारे पास क्या आंसर आएगा दोस्तों, हमारे पास आ जाएगा तीन सौ पंद्रह यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अब इसमें बताइए दोस्तों क्या मुश्किल है, कुछ भी तो मुश्किल नहीं है। ये देखिए जोड़ घटा गुना भाग परसेंटेज निकालना, ये हमने आठवीं दसवीं क्लास में किए हुए हैं और बस अब हमें इनको थोड़ा रिवाइज करने की आवश्यकता है। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन आते हैं ugc net के अंदर, अब तो काफ़ी आसान आने लग गए। दो हज़ार उन्नीस के अंदर जो क्वेश्चन आए हैं दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन आए हैं और हमें उम्मीद है कि आगे भी हमारे ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे।
चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इकतीस। इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है, किस विभाग में छात्राओं की संख्या ज़्यादा है। अब देखिए यहाँ पे अलग-अलग विभाग दिए हुए हैं, यहाँ पे इनमें ये पूछा हुआ कि किस विभाग में छात्राओं की संख्या सबसे ज़्यादा है। अब देखिए मैंने बताया कि ये क्या है, ये परसेंटेज है और ये हमारी संख्या है। अब देखिए इसमें वैसे तो ये लग रहा है कि साठ है, साठ परसेंट ज़्यादा इन सभी के अंदर, लेकिन दोस्तों यहाँ पे परसेंटेज नहीं पूछा, यहाँ पे संख्या पूछी हुई है। अब देखिए साठ को जब हम एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ गया था दोस्तों, एक सौ पचास आ गया था। एक सौ पचास हमने वैल्यू निकाली पीछे, लेकिन जब हम पैंतालीस को एक सौ, चार सौ पंद्रह से करेंगे तो इसकी वैल्यू अलग आएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम यहाँ पे एज्यूम नहीं कर सकते, यहाँ पे हमें इन सभी का निकाल के देखना होगा। चलिए इस क्वेश्चन को हम करके देखते हैं कि किस तरह से ये क्वेश्चन आएगा। ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम भौतिक विज्ञान यानी कि ये है भौतिक विज्ञान, इसको हम लिख लेते हैं। यहाँ पे छात्राओं का प्रतिशत कितना दोस्तों, पैंतालीस प्रतिशत दिया हुआ है और कुल संख्या कितनी है यहाँ पे चार सौ पचास है, ये हमने चार सौ पचास लिख लिया। और अब बात आती है दोस्तों यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई सौ क्यों नहीं किया। दोस्तों हमें क्वेश्चन निकालना है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू वगैरह नहीं निकालनी। अगर यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू की बात करते तो हम मल्टीप्लाई सौ करते और देखते कि क्या आंसर आता बिल्कुल एक्यूरेट। हमें यहाँ पे ये देखना है दोस्तों कि किसकी संख्या ज़्यादा है। तो एक टाइम के लिए आप सौ भूल जाइए, सौ हम यहाँ पे नहीं लगा रहे, सौ को हमने कट कर दिया, बगैर सौ लगा के हम देखते हैं, ठीक है। अब देखिए भौतिक विज्ञान में पैंतालीस को जब हम चार सौ पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा बीस हज़ार दो सौ पचास आ जाएगा। अब उसके बाद में रसायन विज्ञान आता है दोस्तों। रसायन विज्ञान हमारे पास ये है, इसमें पैंतीस, पैंतीस गुना में पाँच सौ पचास करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास नब उन्नीस हज़ार दो सौ पचास यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद करेंगे हम अंग्रेजी, अंग्रेजी यहाँ पे दिया पचपन गुना में तीन सौ करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास सोलह हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। इसी तरीके से गणित का करेंगे, चालीस गुना में पाँच सौ करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास दोस्तों दो हज़ार आ जाएगा। इन सभी के अंदर देखिए दोस्तों, इन सभी के अंदर भौतिक विज्ञान की जो वैल्यू है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे दी हुई है। अगर हम इन सभी के बटे में सौ करेंगे, डिवाइड बाय सौ करेंगे तो भी भौतिक विज्ञान की जो वैल्यू है वो ज़्यादा ही आएगी। तो हमें यहाँ पे सौ करने की आवश्यकता नहीं है, डिवाइड बाय सौ करने की आवश्यकता नहीं है, हमें केवल ये पता करना है कि किसकी संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमारा आंसर निकल गया दोस्तों कि भौतिक विज्ञान की जो संख्या है वो ज़्यादा है। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है, अंग्रेजी विभाग में सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी विभाग, ये हो गया छात्र छात्रों की संख्या। अब देखिए किसमें पूछा है, छात्रों की संख्या इन्होंने पूछा है। छात्र ये रहा हमारा, छात्रों की संख्या अंग्रेजी विभाग में हमारी ये होगी पैंतालीस।
तथा गणित विभाग में छात्रों की संख्या, गणित ये हो गया, गणित में भी छात्रों की संख्या ये 60 होगी, की संख्या का अनुपात हमें निकालना है दोस्तों। अब ये देखिए यहाँ पे इन्होंने प्रतिशत का अनुपात नहीं पूछा, छात्रों की संख्याओं का अनुपात पूछा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम जैसे अंग्रेजी में छात्रों की संख्या कितनी है वो निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे दोस्तों, 45 गुना में 300 बटे में 100 जो करते हैं उस तरीके से हम निकालेंगे। अब देखिए इसको कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। इसमें सबसे पहले हम गणित में देखते हैं, गणित हमारा, इसमें सबसे पहले हम अंग्रेजी में देखते हैं। अंग्रेजी हमारा ये है 55 गुना में 300, 55 गुना में 300 हमने किया, ये आ गया 13,500 आ गया। यहाँ भी हम 100 करने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, आप चाहे तो डिवाइड बाई 100 कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आगे दोस्तों गणित, गणित हमारा ये है, तो इसमें क्या हो गया दोस्तों, 60 गुना में 500 हो गया, तो यहाँ से कितना आ जाएगा 3000, यहाँ से कितना आ जाएगा 30,000 हमारा आ जाएगा। अब देखिए अब हमें इनमें अनुपात पता करना है, ये हमारी संख्या आ गई, अब संख्या का अनुपात हमें पता करना है। अनुपात के लिए क्या करेंगे दोस्तों, 13,500 बटे में 30,000। अब देखिए दो जीरो से हमारी ये दो जीरो कट गई। अब ये कितने पे कटेगा दोस्तों, 3 पे हम कट करते हैं। अब देखिए 3 पे हम इसको कट करते हैं, ये हो जाएगा दोस्तों 1 0 0 3 एक कम 3 और ये आ जाएगा ये। अब ये देखिए ये क्या होगा, 3 चौके 12 और 3 पंजे 15 आ गया। अब देखिए अब कितने पे कट रहा है ये, ये 5 पे कट रहा है दोस्तों, 5 नीमा 45 और नीचे कितना आ जाएगा 20 यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए नौ अनुपात बीस हमारे पास यहाँ पे आ गया। नौ अनुपात बीस कहाँ पे, ऑप्शन नंबर 2 में ये देख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर 2 आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। आप प्रैक्टिस करके देखना दोस्तों, ये जितने भी मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ आप वीडियो देखने के बाद इनका स्क्रीनशॉट लेना और इनको कर करके देखना क्या ये आ रहे हैं या आपको नहीं आ रहे। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी होती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं या हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब लिख सकते हैं, आपको कोई भी परेशानी है तो। चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारे पास 33 है। इसके अंदर कहा है कि किस विभाग में छात्रों की न्यूनतम संख्या है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा कि छात्रों की जो संख्या छात्र ये रहा, इसमें सबसे कम संख्या किस विभाग में है वो हमें पता करना है। अब देखिए इसके अंदर भौतिक विज्ञान दिया है, भौतिक विज्ञान हमारा ये हो गया, फिर अंग्रेजी ये हो गया, हिंदी ये हो गया और गणित हमारे पास ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे छात्रों की संख्या यानी कि पहले हमें इनके अंदर पता करना है, फिर ये पता करना है, फिर हमें ये पता करना है और फिर हमें ये पता करना है। यहाँ पे अगर आप चाहे तो लॉजिक भी लगा सकते हैं दोस्तों। ये देखिए इसके अंदर 55 को जब हम 450 से गुना करेंगे तो ये काफ़ी बहुत बड़ा आएगा। फिर 45 को 300 से कम करेंगे तो ये थोड़ा कम आएगा। फिर देखिए 40 को 250 से गुना करेंगे, फिर 60 को 500 से गुना करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा हिंदी का है दोस्तों, ये देखिए आप थोड़ा सा लॉजिक लगाने की कोशिश कीजिए, ध्यान से देखिए। 40 गुना जब 250 करेंगे तो इसकी वैल्यू सबसे कम आती हुई हमें दिखाई दे रही है। तो यहाँ से आप जल्द, अगर आपके पास टाइम कम है तो यहाँ पे जल्दी से आप ऑप्शन नंबर थ्री पे राइट क्लिक कर सकते हैं, और अगर आप करके देखना चाहो तो करके भी देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, हम करके देख लेते हैं। भौतिक विज्ञान पचपन गुना में साढ़े चार सौ करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा, चौबीस हज़ार सात सौ पचास आ जाएगा। अंग्रेजी में इतना आ जाएगा, गणित में इतना आ जाएगा और हिंदी में इतना आ जाएगा। तो इन सभी में आप देख सकते हैं कि जो हिंदी की वैल्यू है, हिंदी में छात्रों की जो संख्या है वो सबसे कम यहाँ पे हमारे पास आ रही है। और कई दोस्त इसमें ये भी कह सकते हैं कि सर बच्चों की जो संख्या, टोटल संख्या तो यहाँ पे 500 से ज़्यादा है ही नहीं, लेकिन आप निकाल रहे हैं दस हज़ार निकाल रहे हैं। दोस्तों ये दस हज़ार नहीं है, यहाँ पे हमें डिवाइड बाय सौ भी करना है। सौ हम कब करेंगे, जब हमें एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे अगर ये दिया हुआ होता कि छात्रों की न्यूनतम संख्या कितनी है, अगर वो कितनी पूछते ना तो हम डिवाइड बाय सौ करते, लेकिन हमें यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, आप करना चाहे तो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल जल्दी और आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है तो आप हमें पूछ सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का हमारा ये क्वेश्चन आसानी से समझ में आ गया होगा।
दोस्तों अगर आप चाहें तो हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको बहुत अच्छे तरीके से स्टडी करवाएंगे। नंबर एक पे दोस्तों हम आपको all ten unit study notes देंगे, न्यू अपडेटेड सिलेबस के अनुसार, प्लस में सितंबर 2020 में जो क्वेश्चन आए हैं उसके अनुसार हमने ये नोट्स तैयार किए हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको ऑल टेन यूनिट के Videos देंगे, एड फ्री Videos आपको मिलने वाली है। इसके साथ साथ नंबर तीन पे दोस्तों हम आपको दो हजार बारह से लेकर दिसंबर दो हजार उन्नीस तक सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में विद आंसर की आपको मिलने वाले हैं। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको दो हजार बारह से लेकर दिसंबर दो हजार उन्नीस तक टीचिंग के क्वेश्चन अलग देंगे, रिसर्च के अलग देंगे, कम्युनिकेशन के अलग देंगे। इस तरह से सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग-अलग मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चन के बारे में बताएंगे, प्लस में आपको नोट्स भी देंगे। इसके साथ साथ दोस्तों फ्री में हम आपको दो हज़ार बारह से लेकर दिसंबर दो हज़ार उन्नीस तक old year question paper second भी देंगे विद आंसर की। और इसके साथ साथ दोस्तों हम आपका Live Mock Test लेंगे यूट्यूब पे। तो दोस्तों अगर आपको एक कोर्स ज्वाइन करना है तो हमें जल्दी से जल्दी इस व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए या फिर लिंक हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया हुआ है।
N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store. दोस्तों आज हम 4 दिसंबर 2019 इवनिंग शिफ्ट में डीआई के जो क्वेश्चन आए वो करके देखने वाले हैं।
और इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं दोस्तों कि डीआई के क्वेश्चन कितने आसान आते हैं और हमारे अंदर एक जो डर बैठा हो ना कि डीआई के क्वेश्चन बहुत मुश्किल आते हैं, हम उनको नहीं कर सकते, तो यही डर हमें अपने अंदर से निकालना है, तभी हम नेट और जेआरएफ क्वालिफाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों, क्योंकि आपको तभी पता चल सकेगा कि कितने आसान क्वेश्चन हमारे डीआई के आते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम क्वेश्चन करके देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसकी स्टेटमेंट पढ़ते हैं इस क्वेश्चन की। ये देखिए यहाँ पे इन्होंने स्टेटमेंट दी गई है कि निम्नलिखित तालिका में वर्ष 2012 से 2018 तक सात विभिन्न वर्षों के दौरान किसी कंपनी द्वारा उत्पादित तीन विभिन्न प्रकार ए, बी और सी के वाहनों की संख्या दी गई है। इसमें देखिए यहाँ पे 2012 से लेके 2017 तक ईयर दी गई है, यानी कि सात साल यहाँ पे दी गई है। और एक कंपनी है वो तीन तरह के वाहन बनाती है, A type, B type, C type के वाहन बनाती है और उनकी संख्या यहाँ पे इन्होंने दी है। तो अब देखिए इसी के अनुसार, इस स्टेटमेंट के अनुसार हमें आगे क्वेश्चन करने हैं। तो इसका जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो देखते हैं दोस्तों। इन्होंने कहा है कि दिए गए वर्षों में कंपनी द्वारा उत्पादित वी टाइप वाहनों की संख्या का औसत क्या है, वो हमें बताना है। तो अब इसमें देखिए बी टाइप कहाँ पे है, हम यहाँ पे ये देख लेते हैं, बी टाइप हमारा ये हो गया। इसकी औसत हमें बतानी है। औसत बताने के लिए दोस्तों एक जो हमारा ट्रेडिशनल जो मेथड है वो भी यूज कर सकते हैं। जैसे कि हम इन सभी को, एक मिनट रुकिए, इन सभी को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन एग्जाम के अंदर क्या होता है कि हम जल्दी से जल्दी किसी क्वेश्चन को किस तरह से कर सकते हैं ये हमारे लिए ज़्यादा मायने रखता है। तो अब देखिए जल्दी से इनका सम निकालने की हम कोशिश करते हैं। तो ये देखिए जैसे कि बीस और ये बीस और दस कितना हो गया, तीस हो गया, और तीस और तीस कितना हो गया, साठ हो गया, और साठ और बीस कितना हो गया दोस्तों, अस्सी हो गया। अस्सी के बाद में ये देखिए अस्सी और बीस कितना हो गया, यानी कि सौ हो गया, एक सौ पाँच, और एक सौ पाँच के बाद में इसमें पैंतीस और जोड़ेंगे तो ये कितना हो गया, एक सौ चालीस हो गया। एक सौ चालीस के बाद में दोस्तों लास्ट में कितनी जीरो है, तीन जीरो है। ये तीन जीरो आप साइड में रख दीजिए, इसको हम साइड में बाद में देखेंगे। और टोटल कितना है दोस्तों, सात साल है, तो सात से हम इसको डिवाइड करेंगे, सात दूनी चौदह, ट्वेंटी आ गया यहाँ पे, ट्वेंटी और लास्ट में कितनी है, तीन जीरो है। तो अब देखिए ये बीस हज़ार यहाँ पे आ गया हमारे पास। तो इसमें हम देखते हैं कि आंसर क्या, आंसर ये देखिए ये हमारा दिया हुआ आंसर नंबर एक, यानी कि बीस हज़ार औसत संख्या यहाँ पे इन्होंने दी हुई है। तो दोस्तों इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से और जल्दी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। और आप देखिए कितना आसान क्वेश्चन है ये, हमें इन्होंने औसत पूछी हुई है दोस्तों। औसत हम पाँचवीं क्लास क्लास से निकालते हुए आ रहे हैं, बिल्कुल आसान है। तो इतने इतने आसान क्वेश्चन मुझे नहीं लगता कि आपको कहीं पे मिलेंगे। तो ये बहुत ही अच्छा मौका है हमारे पास कि पांच ये क्वेश्चन राइट करके हम दस नंबर बिल्कुल आसानी से ले सकते हैं। और आगे दोस्तों, आगे हमारे पास क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस वर्ष
तीनों प्रकार के वाहनों का कुल उत्पाद साठ हजार था। अब ये देखिए दोस्तों, इन्होंने क्या कहा है, ये सबसे पहले ये पढ़िए, किस वर्ष किस वर्ष तीनों प्रकार के वाहनों का कुल उत्पाद साठ हजार था। अब देखिए ये वर्ष यहाँ पे इन्होंने दिया है और इसमें तीनों प्रकार के वाहनों का कुल जो टोटल है वो साठ किस में था, साठ हजार किस में था, वो हमें बताना है। तो आप इसके अंदर थोड़ा देखिए जिस तरीके से, हाँ ये देखिए जैसे 2016 की हम बात करें, हम इसके अंदर देखिए 25 और 15 कितना हो गया दोस्तों, ये 40 हो गया, और 40 और 20 कितना हो गया, 60 हो गया, यानी कि ये कितना हो गया, साठ हज़ार हो गया। तो 2016 के अंदर जो इनका सम जो बैठ रहा है वो कितना हो रहा है, साठ हज़ार हो रहा है। तो देखिए कितना आसान है हमारे लिए। और अगर आप और करके देखना चाहिए, जैसे कि ये करके देखना चाहिए हम, ये देखिए पैंतीस और पच्चीस कितना होगा दोस्तों, ये इसमें ये साठ तो यही हो गया और तीस ये हो गया, नब्बे हो गया, ये तो ज़्यादा बैठ रहा है, ठीक है। तो इस और इस तरह से आप करके देख सकते हैं। और इसमें देखिए जैसे इन्होंने क्या कहा है कि इन्होंने ऑप्शन दिए 2013, 14, 15 और 16, तो आप इनमें देख लीजिए, जैसे तेरह से सोलह इन्होंने दिया है, तेरह से सोलह, ये चार हमें इन चार का सम करके देखना है। तो आप देख लीजिए किसके अंदर साठ हज़ार बैठ रहा है जल्दी करने के लिए, तो थोड़ा हमें इस तरीके से करना पड़ेगा, ठीक है। और आगे हम देखते हैं दोस्तों, आगे हमारा क्वेश्चन है वर्ष 2016 से 17 तक बी टाइप के वाहनों के उत्पाद में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। अब देखिए इन्होंने क्या कहा है, वर्ष 2016 से 17 तक बी टाइप के वाहनों में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई उत्पादन में, वो हमें बताना है। अब देखिए बी टाइप ये रहा हमारा, 16 से 17 ये रहा। अब देखिए कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई ये हमें बताना है। आ, ये देखिए ये रहा हमारे पास, बीस हज़ार से कितना हुआ, पच्चीस हज़ार हुआ, यानी कि कितना हुआ, ये हो गया हमारा पाँच हज़ार यहाँ पे वृद्धि हुई है, पाँच हज़ार वृद्धि हुई है दोस्तों, संख्या है पाँच हज़ार और हमें क्या निकालना है, प्रतिशत निकालना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, पाँच हज़ार यहाँ पे हमने लिखा, बटे में कितना, जो पीछे वाला किसके कंपेयर में निकालना है, 2016 के कंपेयर में, तो क्या आएगा बीस हज़ार और गुना में क्या हो जाएगा, सौ यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए दो ज़ीरो से हमारे पास दो ज़ीरो कट गई और इन दो ज़ीरो से हमारे पास ये दो ज़ीरो कट गई, और फिर दो से पच्चीस पचास को काटेंगे तो कितने पे जाएगा ये, पच्चीस पे चला जाएगा। तो कितने प्रतिशत आ गया दोस्तों हमारे पास, यहाँ पे आ गया पच्चीस परसेंट, यानी कि ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पे आंसर आ गया। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, और ये लेटेस्ट क्वेश्चन दिखा रहा हूँ मैं आपको दिसंबर 2019 के, ये नहीं है कि 2012 के दिखा दिए या पीछे के कोई आसान क्वेश्चन दिखा दिए, ये नहीं है। मैं आपको लेटेस्ट जो एग्ज़ाम हुआ है हमारा वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। और हमने पहले भी काफ़ी तरह के Videos बनाए हैं डीआई के ऊपर, वो आप देखिए वो डीआई की वीडियो। और हमने 2012 से लेकर दिसंबर 2019
तक बहुत क्वेश्चन करवाए हैं डीआई के, तो उसमें आपको सभी तरह के सभी टाइप के क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो आप डीआई की जो प्लेलिस्ट है वो आप चेक ज़रूर करना, उसके अंदर आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन आते हैं यूजीसी नेट में डीआई के। और अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारे पास, ये देखिए, वर्ष 2014 में उत्पादित ए टाइप वाहनों की संख्या, ठीक है, वर्ष 2014 में ए टाइप और वर्ष 2016 में सी टाइप वाहनों की संख्या का कितना प्रतिशत था, ये हमें बताना है। अब देखिए अब देखिए ये यहाँ पे हमें समझना थोड़ा ज़रूरी है किसका किसके साथ कंपेयर किया जा रहा है वो हमें पता होना चाहिए। यहाँ पे देखिए ए का कंपेयर किसके साथ किया जा रहा है, सी के साथ कंपेयर किया जा रहा है। तो इसके अंदर देखिए ये क्या होगा हमारे पास, कौन सा ऊपर आया कौन सा नीचे, ये हमें पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब देखिए इसके अंदर हम क्या करेंगे, ए टाइप वाहनों की जो संख्या ना वो ऊपर रखेंगे और सी टाइप के वाहनों की संख्या को नीचे रखेंगे। अब देखिए ए टाइप कितना था हमारे पास, ये था दस हज़ार। दस हज़ार में देखिए सौ लिख लेते हैं और लास्ट की जो दो जीरो है ना वो छोड़ देते हैं क्योंकि वो सभी में कॉमन है, ठीक है, ये लिख लिया। चलिए मैं पूरा ही लिख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। ये दस हज़ार, नीचे हमने क्या लिख लिया पंद्रह हज़ार, किसके, क्योंकि सी के टाइप में, सी जो टाइप है उसके साथ कंपेयर करना है। और गुना में हम क्या करेंगे, सो हमने यहाँ पे कर लिया। अब देखिए दो जीरो से हमारे पास ये दो जीरो कट गई और एक जीरो से हमारे पास ये एक जीरो कट जाएगी। और फिर देखिए फिर कितने पे कट होगा, ये पाँच पे कट हो रहा है, पाँच तिया पंद्रह, और ये देखिए पाँच दूनी दस, और ये हो जाएगा जीरो और ये हो जाएगा जीरो, यानी कि दो सौ। अब देखिए दो सौ को जब हम थ्री से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, तीन छिके अट्ठारह, ठीक है, और फिर क्या आएगा तीन छिके अठारह, फिर पॉइंट सिक्स, फिर पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, इस तरह से छियासठ पॉइंट छियासठ, इस तरीके से ये चलता जाएगा आगे। तो यहाँ से हमारा जो आंसर है वो क्या आ जाएगा दोस्तों, answer number two, option number two यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कितने आसान क्वेश्चन आ रहे हैं। और लास्ट में हमारा ये एक क्वेश्चन और रह जाता है, इसे और करके देखते हैं। ये देखिए, किस वर्ष में ए टाइप वाहनों का उत्पादन दिए गए वर्षों में औसत उत्पादन से कम था, ये हमें बताना है। अब देखिए इसको हमें अच्छे से समझना ज़रूरी है, किस कितने वर्षों में कितने वर्षों में ए टाइप वाहनों का उत्पादन दिए गए वर्षों में औसत उत्पादन से कम था, ये हमें बताना है। अब सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि ए जो है, ए का औसत उत्पादन क्या है, वो हमें यहाँ से पता करना है। औसत उत्पादन
पता करना है। जिस तरीके से हमने बी का निकाला था ना, बी का औसत उत्पादन क्या होता, सेम टू सेम ऐसे ही हमें ए का औसत उत्पादन निकालना है। अब देखिए बी में जैसे हमने निकाला था बीस हज़ार औसत उत्पादन आया था ना, तो इसी तरीके से हम मान के चल लेते हैं इसके अंदर आ गया, चलो बीस हज़ार ही मान लेते हैं, इसके अंदर भी बीस हज़ार आ जाता है मान के चलते हैं हम, ठीक है। फिर हमें ये देखना कि बीस हज़ार से कम उत्पादन किन किन वर्षों में हुआ वो हमें बताना है टोटल काउंट करके। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से ये कर सकते हैं। और ये जो क्वेश्चन है ये लास्ट का, ये क्वेश्चन मैं आप पे छोड़ता हूँ। आप सभी दोस्तों से मैं उम्मीद करता हूँ ये सभी दोस्त ये क्वेश्चन निकाल लेंगे, और जो जो दोस्त ये क्वेश्चन निकाल ले और जिनका ये क्वेश्चन सही आए, आंसर सही आए, वो सभी दोस्त हमें कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर बताना।